आप लोग देख रहे होंगे कि हम लोग भौतिक भूगोल पर बात कर रहे हैं और ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपके स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और बहुत ही विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं। और आप में से कई लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या वनडे एग्जाम के लिए भी ये क्लासें महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसका सिलेबस देख लीजिएगा, पाठ्यक्रम देखिएगा और उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा। अगर आपकी परीक्षाओं में भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आपकी परीक्षाओं के लिए बेझिझक ये क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। और आपने देखा होगा कि अभी तक हम लोग प्रीलिम्स का इतिहास जो आपका सब्जेक्ट है सिलेबस में उसे पूरा कवर कर चुके हैं। फिर चाहे प्राचीन भारत का इतिहास हो, मध्यकालीन भारत का इतिहास हो और आधुनिक भारत का इतिहास हो। और आने वाली क्लासों में आप देखेंगे भारत का भूगोल भी आपको देखने को मिलेगा, संविधान भी देखने को मिलेगा, अर्थव्यवस्था भी देखने को मिलेगी। तो प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस आपको कवर मिलेगा। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो इसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी, एक एक करके आप लोग देख सकते हैं। और लास्ट क्लास में हम लोग भौतिक भूगोल में अक्षांश रेखाएं, देशांतर रेखाएं और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा और समय का निबंध पर विस्तार से चर्चा किए हुए थे। आज हमें पृथ्वी की उत्पत्ति देखनी है। यानी कि आप देखिए ये हमारे सूर्य भगवान हैं और इसमें आप देख रहे होंगे पृथ्वी ये आप लोगों को दिख, दिख रही होगी। इसकी उत्पत्ति किस तरह से हुआ, इसका विकास किस तरह से हुआ है, इस पर हमें एक सामान्य चर्चा करनी है। और इस तरह से आप देखिए पृथ्वी की आंतरिक संरचना भी होती है। और ये आप देखिए कई सौ साल लगे हैं तब जाकर इस तरह की पृथ्वी आज हम लोग रह रहे हैं ना, ये दिख रही है। और अभी तक आप देखते हैं कि सभी ग्रहों में पृथ्वी एकमात्र ग्रह है जहां जीवन संभव है, हम लोग रह पा रहे हैं। अब मंगल पर, मंगल ग्रह पर भी खोज चल रही है जीवन की कि वहाँ जीवन रह सके, रहने लायक होगा या नहीं। सभी परिस्थितियां सभी ग्रहों पर उपस्थित नहीं है। देखिए आप देख भी रहे होंगे ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें एशिया महाद्वीप देख रहे हैं ये आप लोग, और इसमें आप लोग देख रहे हैं ये हमारा प्यारा भारत है, यहाँ हम लोग निवास करते हैं और इसी में सभी आपको राज्य देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसी के बारे में बात करनी है, इसी पृथ्वी के बारे में। तो पृथ्वी हमारी सौर परिवार का एक सदस्य है, यानी कि आप देखिए पूरा सौर परिवार है, इसका सदस्य एक पृथ्वी भी है। ठीक है, और इसी की बात हो रही है। और शुक्र आपको देखने को मिलेगा इसका पड़ोसी, और मंगल ग्रह इसका पड़ोसी ग्रह है। ठीक है, और आप देखेंगे इसकी उत्पत्ति की विवेचना विज्ञानियों ने 18वीं शताब्दी में प्रारंभ कर दी थी और हर वैज्ञानिक ने आपने देखिए अपने हिसाब से इसकी परिभाषा बताई है, इसके बारे में बात की है। तो सबसे पहले आप देखेंगे फ्रांसीसी वैज्ञानिक डी बफन, इनके अनुसार क्या कहा है इन्होंने, 1745 में सौर परिवार की उत्पत्ति सूर्य के निकट एक विशालकाय पुच्छल तारे के आने और दोनों के टकराने से हुई है और इस टक्कर से सूर्य से कुछ द्रव पदार्थ बाहर निकल गया और इसके घनीभूत होने से ग्रहों और उपग्रहों की रचना हुई है। बड़े पिंड ग्रह और छोटे पिंड उपग्रह कहलाए और शेष पदार्थ अंतरिक्ष में विलीन हो गया। ये परिभाषा किसने दी? ए फ्रांसीसी वैज्ञानिक डी बफन ने कहा है। क्या कहा है? सौर परिवार की उत्पत्ति सूर्य के निकट एक विशालकाय पुच्छल तारे के आने और दोनों के टकराने से हुई है और इस टक्कर से सूर्य के कुछ द्रव पदार्थ बाहर निकल गए और इन इसके घनीभूत होने से ग्रहों और उपग्रहों की रचना होती है। जो बड़े पिंड रह गए उन्हें ग्रह कह दिया गया और उन्हीं में से एक पृथ्वी भी मान लिया गया और जो छोटे उपग्रह हैं इन्हें क्या मान लिया गया? उपग्रह, उपग्रह कहा गया। और शेष जो पदार्थ बचे वो अंतरिक्ष में ही विलीन हो गए। फिर दूसरे एक वैज्ञानिक हैं जर्मन दार्शनिक कांट। ये आप देखेंगे कि इनका क्या कहना है, कांट का क्या कहना है। Give me matter and I will show you you how to make a world of it. मुझे पदार्थ दो मैं दिखाऊंगा कि उसमें विश्व कैसे बनता है। और कांट के विचार न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम पर आधारित थे और इनके अनुसार आकाश में पौराणिक आद्य पदार्थ के कठोर, शीतल और गतिशील कण थे जो गुरुत्वाकर्षण शक्ति द्वारा परस्पर टकराने लगे और जिसमें ऊष्मा और गति पैदा होने के एक विशाल का वायव्य वायव्य उष्ण निहारिका का रूप धारण कर लिया और इस तेजी से घूमती हुई निहारिका में अपकेंद्रीय बल के कारण उसमें विषुवत रेखीय भाग में उभार होने से छल्ले के आकार का पदार्थ बाहर निकलने लगा और इस प्रकार नौ छल्ले बाहर निकले जो आप देखेंगे संगठित होकर ग्रह बन गए और अवशिष्ट भाग सूर्य के रूप में रह गया और ग्रह ग्रह के घनीभूत होने होते समय कुछ छल्ले ग्रह से भी बाहर निकल गए जिन्हें उपग्रह कह दिया। ठीक है, तो इन्होंने कहा कि ये नौ छल्ले जो हैं ये उपग्रह हो गए। क्या हो गए? ग्रह हो गए। और आप देखेंगे कि इनके कुछ छल्ले ग्रह से भी बाहर निकल गए, उन्हें उपग्रह इन्होंने मान लिया। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि ये पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में कुछ सिद्धांत भी दिए गए हैं। एक तारा सिद्धांत या अद्वैत संकल्पना, इसमें कांट शामिल है। इसने पौराणिक आग पदार्थ से पृथ्वी की उत्पत्ति की बात की है। एक बात आप लोगों को और याद रखना चाहिए, इस तरह की आप देखिए कि परिभाषाएं पूछ लेगा।
और कि पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में पौराणिक आग पदार्थ से किसने कहा है कि पृथ्वी का निर्माण हुआ है, तो कांट ने कहा है। और अगर आप लोगों को विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT पढ़िएगा, तो मुझे लगता है और बेस आपका मजबूत होगा। लाप्लास ने क्या कहा है? निहारिका से पृथ्वी का निर्माण हुआ है। रास लाकियर दो तारों या दुई द्वित बारी संकल्पना, और इसमें आप देखें बफन पुच्छल तारे से निर्माण हुआ है। चैम्बरलेन ने ग्रहाणु परिकल्पना दी है। जेम्स जीन ने और जेफरीज ने ज्वारीय परिकल्पना की बात की है। रसेल व लिटिलटन ने दो तारों से पृथ्वी के निर्माण की उत्पत्ति की बात की है। ठीक है, और किस कुछ विज्ञानों की आप देखिए दी गई है, यहाँ बातें कही गई है। फ्रांसीसी गणितज्ञ थे लाप्लास, इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे, सत्रह सौ छियानवे में explosion of the world system पुस्तक में निहारिका से पृथ्वी की उत्पत्ति बताई है। और इनकी बात अगर हम लोग माने तो अंतरिक्ष में एक विशाल उष्ण और गैसीय निहारिका तेजी से अपनी धुरी पर घूम रही थी और तीव्र गति से घूर्णन के कारण विकिरण द्वारा उसमें ताप में ह्रास होने से निहारिका का बाहरी भाग शीतल और संकुचित होने लगा और जिससे निहारिका के आयतन और आकार में कमी आने लगी और जिससे गति में वृद्धि हो, होने लगी और गुरुत्वाकर्षण गति के कारण अपकेंद्रीय बल में भी वृद्धि होने लगी और जिससे निहारिका के विषुवत रेखीय भाग के पदार्थ भारहीन होकर बाहर निकले निकलने लगे और परिक्रमण करने लगे और शेष निहारिका सिकुड़ती गई और चपटे बिंब रूपी विलय का निर्माण होता गया जो घनीभूत होकर एक ग्रह बने और इस प्रकार उपग्रह की उत्पत्ति होती है। और उन्हीं में से पृथ्वी और चंद्रमा आप देखिए निकल के आते हैं। एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे चैम्बरलेन व मॉल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना, इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है कि सन 1904 में एक प्रस्तुत की इन्होंने व्याख्या और उन्होंने ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य और एक अन्य तारे के परस्पर आकर्षण से मानी और एक सर्पिल आकार का शीतल व ठोस कण जो मुक्त पिंड था, एक भ्रमणशील विशाल का तारा इस सर्पिल निहारिका के निकट से गुजरा और सूर्य के निकट पहुंचने पर उस तारे के आकर्षण से सूर्य की कुछ लपटें तारे की ओर आकृष्ट हुई और इस सौर ज्वाला के पदार्थ सूक्ष्म धूल के कणों के रूप में बिखर गए और एक कण ग्रहाणु कहलाए और बड़े आकार के ग्रहाणुओं ने छोटे आकार के ग्रहाणुओं को आकर्षित किया और जिससे इनके आकार में वृद्धि हुई और ग्रहाणुओं के बड़े होने से यह ग्रह बने। जो आज आप लोग ग्रह देखते हैं ना, उन्हीं में से एक पृथ्वी भी ग्रह है। अगर हम लोग जीन्स जेफरी की ज्वारीय परिकल्पना को देखें तो इन्होंने 1919 में प्रस्तुत की। 1926 में जेफरी ने कुछ संशोधन किया और उन्होंने सूर्य को गैस का एक विशाल पुंज माना और सूर्य से भी एक बड़ा तारा भ्रमण करते हुए सूर्य के समीप से गुजरा और इस तारे के आकर्षण से समुद्र में उठ समुद्र में उठता है और तारे के निकट आने से ज्वार की ऊंचाई बढ़ने गई, बढ़ती गई और एक सिगार की आकृति का ज्वारीय पदार्थ सूर्य से अलग हो गया और तारे की ओर आकृष्ट हुआ, परंतु तारे के दूर जाने पर उसका आकर्षण समाप्त हो गया और तब ज्वारीय पदार्थ ना तो तारे के पीछे जा सका और ना ही सूर्य में जाकर मिल सका, और परंतु सूर्य के आकर्षण से वह सूर्य का परिक्रमा करने लगा और यह ज्वारीय पदार्थ ही विभिन्न ग्रहों के रूप में खंडित होकर ठंडा व ठोस हुआ। और ये इसी पदार्थ में आप देखेंगे कह दिया गया कि इसे से पृथ्वी बन गई। और आप देखेंगे कि सूर्य के आकर्षण के कारण पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है। ठीक है, ये किसने कह दिया? जीन्स जेफरी ने कह दिया। और फिर आप देखेंगे रसेल, क्या रसेल व लिटिलटन की युग तारक परिकल्पना, इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है सन 1937 में इन्होंने अपने सिद्धांत में सूर्य के समान एक और तारे को इसके चारों ओर चक्कर लगाते देखा। वह यह सूर्य से 30 से 40 लाख मील दूर रहा होगा और जिससे सूर्य के साथ ही तारे में ज्वार की तरंगें उठने लगी और बहुत बड़ा वाव वायव्य पदार्थ तारों से अलग हो गया और इस वायव्य पदार्थ के टूटने से ग्रह बने हैं और यह ग्रह एक दूसरे के समीप चक्कर काटने लगे और जिनमें ज्वार उत्पन्न होने से उपग्रह की रचना हुई। ये रसेल व लिटिलटन ने कही है, परिभाषा दी है। और डॉक्टर आफबेन का विद्युत चुंबकीय सिद्धांत, ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि सन 1942 में इन्होंने आफबेन ने सूर्य के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र माना जो कई हजार गुना शक्तिशाली और गुरुत्वाकर्षण से प्रभावशाली था। और आफबेन की धारणा थी कि सूर्य बड़ी तेजी से परिक्रमण करता हुआ ऐसे परमाणुओं के मेघ में जा पहुंचा, उसे अणु विद्युत की दृष्टि से तटस्थ थे और तटस्थ थे और ये मेघ अणु शक्ति के चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से आकर सूर्य की परिक्रमा करने लगे और जिससे अणुओं की शक्ति तीव्र होती गई और वे परस्पर टकराने लगे और इसके बाद वे आयनीकृत होकर गए और वे सूर्य के विषुवतीय रेखीय तल पर एकत्रित होकर उनकी उसकी परिक्रमा करने लगे और सूर्य के चारों ओर एकत्रित इस अणु पदार्थ के पदार्थ के भ्रमण से सूर्य की दैनिक गति न्यून हो गई और अणुओं और परमाणुओं के घनीभूत होने होने से आप देखेंगे कि ग्रह होने से ग्रह बने और इन ग्रहों के चुंबकीय क्षेत्र में अन्य अणुओं के आकर्षण होने से उपग्रह बने। और इसके अतिरिक्त जर्मन विज्ञानवेत्ता डॉक्टर बॉन बिसेकर ने 1943 में अंतरिक्ष में फैले हुए गैस व धूल के बारीक कणों के घनीभूत होने से इस, जिसकी तुलना एक हार से की है और सौरमंडल की उत्पत्ति मानी है। और हॉयल और लिटिलटन ने नव तारक सिद्धांत और ओटो सिम्ड ने गैस और धूल के कणों और प्रोफेसर ए सी बनर्जी ने सीफेड नामक तारे से रासगन की विखंडन परिकल्पना, ब्रह्मांड की विकासवादी और अथवा महाविस्फोटक सिद्धांत के सिद्धांत पर आधारित अन्य साध्य हैं जो सौरमंडल की उत्पत्ति के विषय में प्रकाश डालते हैं। यहाँ भी कुछ आप देखिए छोटे छोटे पॉइंट हैं। ऑफमैन 1942 में विद्युत चुंबकीय सिद्धांत से आप देखिए इन्होंने कहा है पृथ्वी की उत्पत्ति हुई हुई है ग्रहों की। बॉन बेसिकर 1943 में गैस और धूल के बारीक कणों के घनीभूत होने से, होयल लिटिलटन उन्नीस सौ उनतालीस में नवतारक सिद्धांत से, ऑटोसिम्ड ये आप देखेंगे 1943 में गैस और धूल के कणों से, बिनर्जी ए सीफेड नामक तारे से, रागसन ए विखंडन सिद्धांत से, क्वेसर ए महाविस्फोटक सिद्धांत से। और यहाँ भी पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में कुछ पॉइंट दिए गए। वफन ने उन्नीस सत्रह सौ पैंतालीस में सौर परिवार की उत्पत्ति सूर्य के निकट एक विशाल का पुच्छल तारे के आने से मानी है। कांट ने 1755 में आकाश में पौराणिक आग पदार्थों के कठोर शीतल गतिहीन कणों से मानी है जो गुरुत्वाकर्षण द्वारा टकराए थे। लाप्लास ने सत्रह सौ छियानवे में सौरमंडल की उत्पत्ति निहारिका से मानी है। और चैम्बरलेन और मोल्टन 1904 ने अपने ग्रहाणु परिकल्पना में सूर्य और एक और तारे के परस्पर आकर्षण से मानी है। जेफरे ने 1909 में 1919 में सौर सूर्य की ओर एक अन्य तारे के आने से उठे ज्वार से सौरमंडल की उत्पत्ति मानी है। रसेल और लिटिलटर की युग्म तारक परिकल्पना, डॉक्टर ऑफ वेन का विद्युत चुंबकीय सिद्धांत, वान वेसेकर ने अंतरिक्ष में फैले गैस और धूल के बारीक कणों के घनीभूत होने से अन्य मुख्य सिद्धांत इसमें शामिल हैं कि पृथ्वी की और अन्य ग्रहों की खोज इस तरह से हुई है। देखिए सौर मंडल इसे ही कहा जाता है, सूर्य का जो परिवार है एक तरह से उसी को सौर मंडल आप लोग कह देते हैं। इसमें आप देखिए कि सूर्य भगवान है, बुध है आपका, शुक्र है, पृथ्वी है, फिर आप देखते हैं कि मंगल है, बृहस्पति है, फिर आप देखते हैं कि शनि हो गया आपका, यूरेनस हो गया, नेपच्यून हो गया आपका। ठीक है, इनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है। दूसरा चैप्टर था आपका सौर मंडल, उस पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। तो इन परिभाषाओं को आप लोग याद रखिएगा और जब भी मुख्य परीक्षा में भी अगर क्वेश्चंस लिखने के लिए आता है पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में, तो इन परिभाषाओं को आप लोग वहां उल्लेख कर सकते हैं। ठीक है, ये छोटा सा चैप्टर था, आप देखिएगा। और अगली क्लास में हम लोग पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में जानेंगे। ये तो आप देखिए कुछ वैज्ञानिकों ने इसकी, इसकी क्या कर दी, इसकी व्याख्या कर दी कि इस तरह से इसकी उत्पत्ति हुई है। ठीक है, और अगली क्लास में जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, जैसा कि आपको बताया ना, ये आप देखिए crust, mantle, inter core, outer core, इस सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, कोई आपका सुझाव हो, सवाल हो तो आप लोग जरूर बताइएगा नीचे।